एग्लोनेमा के प्लांट की जो leaves हैं वो येलो पड़ रही हैं, उसके पीछे क्या वजह है और ऐसा क्या करें कि और डैमेज आपके प्लांट को ना हो, ये सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो प्लीज बने रहिए पूरी वीडियो के साथ। मेरा नाम अक्षय और मैं आप सब लोग का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूं। देखिए देखिए दोस्तों, जो Aglaonema का प्लांट है वो काफी हार्डी प्लांट है, लेकिन अगर आप इसकी जो केयर है वो बिल्कुल ध्यान से नहीं करेंगे, बहुत ज्यादा केयरलेसली बिहेव करेंगे इस प्लांट के साथ, तो ये थोड़ा ट्रिकी भी बिहेव कर सकता है, बहुत ज्यादा ट्रिकी हो सकता है अपनी रिक्वायरमेंट्स को लेके। तो इसलिए आपने बेसिक चीजों का ध्यान रखना है और आपका प्लांट बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। तो देखिए, सबसे पहली जो गलती लोग करते हैं जिसकी वजह से पत्तियां पीली पड़ती हैं, आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि पत्तियां किसी भी पौधे की पीली क्यों पड़ती हैं। देखिए, जब किसी इंसान को स्ट्रेस होता है तो वो बोल के बता देता है कि मुझे स्ट्रेस हो रहा है। एक पौधा कैसे बताएगा? तो जो leaves है वो येलो करना है, वो एक प्रोसेस है प्लांट का, आपको ये कम्युनिकेट करने का कि वो किसी तरी-, किसी तरीके के स्ट्रेस में है। अब आपको वो रीजंस को रूल आउट करना है, समझना है कि किस वजह से आपके प्लांट की जो leaves हैं वो येलो हो रही हैं। तो उसमें से पहली वजह हो सकती है कि आपने इसको गलत लोकेशन पे रखा हुआ है। बहुत सारे गार्डनर्स जो होते हैं वो नर्सरी से लेके आते हैं और इसको ऐसी लोकेशन पे रख देते हैं जहां पे तेज चिलचिलाती धूप पड़ती है। देखिए, ये एक ऐसा प्लांट है जिसमें ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट की जरूरत है, तेज धूप में ये प्लांट की जरूरत इसको नहीं है, तेज धूप की जरूरत नहीं है। अगर आप तेज धूप में रखेंगे तो वो ज्यादा टेम्परेचर होने की वजह से, ज्यादा गर्मी होने की वजह से प्लांट की जो leaves हैं वो झुलसना शुरू हो जाएंगी, पीली पड़नी शुरू हो जाएंगी। तो इसको प्लीज ऐसी लोकेशन पे रखिए जहां पे ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट पड़ती हो या फिल्टर्ड लाइट पड़ती हो। फिल्टर्ड लाइट से मेरा मतलब है किसी बड़े पौधे के नीचे इसको रख दिया तो जो भी लाइट है वो बड़े पौधे से फिल्टर होकर थोड़ी थोड़ी इस पे पड़ रही है, तो आपका प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगा। दूसरी वजह होती है ट्रांसप्लांट शॉक। ट्रांसप्लांट शॉक क्या होता है? देखिए, जब पौधा नर्सरी में ग्रो हो रहा होता है तो एक अलग एनवायरनमेंट में ग्रो हो रहा होता है। अब आप उसको एकदम से लेके आते हैं और रिपॉट करके अपने गार्डन में लगाते हैं तो क्या होता है, वो एनवायरनमेंट से एडजस्ट होने में थोड़ा सा टाइम मांगता है, थोड़ा सा टाइम लगता है। तो उसकी वजह से क्या होता है, स्ट्रेस में आ जाता है और पत्तियां पीली पड़नी शुरू हो जाती हैं। तो पैनिक मत करिए इस टाइम पे। क्या लोग, का, काफी लोग क्या करते हैं, नर्सरी वाले से या तो लड़ना शुरू कर देते हैं कि आपने मुझे गलत पौधा दे दिया, या अपने पौधे को फेंक ही देते हैं कि ये तो मैं गलत पौधा ले आया, मुझे अब इसकी जरूरत नहीं है। तो देखिए, अपने पौधे को फेंकिए मत, ना ही किसी से लड़ने जाइए। आप अपने प्लांट को टाइम दीजिए जो एनवायरनमेंट है उसके साथ एडजस्ट होने के लिए। तो ट्रांसप्लांट शॉक एक बड़ा कॉमन रीजन है पत्तियां पीली करने का। आपका प्लांट, आपका प्लांट जो है बिल्कुल हेल्दी है, कोई इशू नहीं होगा। तीसरी जो वजह हो सकती है फ्रेंड्स वो है इम्प्रॉपर वाटरिंग। या तो आप बहुत कम पानी दे रहे हैं या तो बहुत ज्यादा पानी दे रहे हैं। अगर बहुत ज्यादा पानी है, बहुत कम पानी दे रहे हैं, तो प्लांट की जो leaves हैं वो येलो होनी शुरू हो जाएंगी। तो इसको कैसे आप कोप अप करेंगे? आप एक वाटरिंग शेड्यूल बनाएंगे अपने पौधे में। वाटरिंग शेड्यूल बनाने से क्या होगा कि आपका पौधा ट्रेन हो जाएगा एक तरीके से कि मुझे इस इस इंटरवल पे रेगुलरली पानी मिलना शुरू हो सकता है। तो आपका प्लांट जो है वो अपने आप को प्रिपेयर करेगा, धीरे धीरे एडजस्ट करेगा कि उसकी जो भी रिक्वायरमेंट है वो इस टाइम तक पूरी हो सकती है। तो एक वाटरिंग शेड्यूल बनाइए।
एक चौथी वजह और आखिरी वजह यह हो सकती है कि आपने इसमें ओवर फर्टिलाइजेशन कर दी है। देखिए, एग्लोनिमा का जो प्लांट है वो ऐसा पौधा है जिसको बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर की ज़रूरत नहीं है। महीने में एक बार कोई भी लिक्विड या कोई भी बैलेंस्ड लिक्विड फर्टिलाइजर इसमें दे दीजिए, जैसे एनपीके दे दीजिए उन्नीस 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 या बीस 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 रेशो का, तो आपका प्लांट बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। एनपीके आपने कैसे देना है इसमें, आपने एक चम्मच एनपीके पाउडर एक लीटर पानी में अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब वो एक लीटर पानी तैयार हो जाए तो सौ से डेढ़ सौ एम एल महीने में एक बार अपने प्लांट में डायरेक्टली सॉइल पे भी देना है और ऊपर पत्तों पे भी स्प्रे कर सकते हैं। स्प्रे करने के टाइम ये ध्यान रखिए कि जब भी स्प्रे करेंगे मॉर्निंग में स्प्रे करेंगे, रात में नहीं करेंगे। रात में स्प्रे करने से फंगल इन्फेक्शन प्रमोट हो सकते हैं क्योंकि लिक्विड ऊपर थोड़ा जमा रह सकता है। तो ये चार वजहें हैं जो मैंने आपको बताया जिसकी वजह से आपका जो एग्लोनिमा का पौधा है उसकी पत्तियां पीली पड़ सकती हैं और उसके सॉल्यूशंस भी मैंने आपको बताया। तो अगर आप ये सॉल्यूशंस अच्छे से फॉलो करेंगे अपने एग्लोनिमा के प्लांट में तो आपके प्लांट में पत्तियां जो है वो पीली पड़ना बंद हो जाएंगी और आने वाली जो पत्तियां हैं वो बिल्कुल हेल्दी तरीके से ग्रोथ करेंगी। अगर इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी सवाल है या इस पौधे के बारे में कोई भी सवाल है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। और अगर अगर आपको इस प्लांट के बारे में और कोई ग्रोइंग एक्सपीरियंस है तो वो भी कमेंट करके बताइए ताकि बाकी लोग भी आपके एक्सपीरियंस से कुछ सीख सकें। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.